हेलो दोस्तों, Winning Trade में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। दोस्तों आइए जान लेते हैं कि BANKNIFTY में आज के दिन क्या मोमेंटम हो सकता है, कौन-कौन से लेवल को हम ट्रेड कर सकते हैं। थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम में दोस्तों फ्राइडे को हमने क्या बात किया था कि BANKNIFTY जब तक ये लेवल को होल्ड करेगा ना दोस्तों, हमें कॉल साइड को ट्रेड करना है। पुट साइड के ट्रेड का हमने कोई प्लान नहीं किया था कि अगर BANKNIFTY, BANKNIFTY अगर इस लेवल को ब्रेक डाउन भी करता है तो पुट साइड को हम अवॉइड करेंगे। तो फ्राइडे को BANKNIFTY ने इसी लेवल को सपोर्ट लिया एंड ऊपर की तरफ मोमेंटम को कंटिन्यू किया और यहाँ पे एक अच्छा खासा प्रॉफिट हमने फ्राइडे को बुक किया था। ओके, तो आइए देख लेते हैं आज कहाँ पे ट्रेड हमें मिल सकता है। देखिए BANKNIFTY ने हाई लगाया है एंड इसका लो है, उसको पहले मार्क कर लेते हैं, ठीक है, इसका लो मार्क कर लेते हैं। वन डे के टाइम फ्रेम पे हम देखेंगे ना तो ऊपर की तरफ से सेलिंग आ रही है, एक रिजेक्शन कैंडल आपको बनते हुए यहाँ पे दिखेगी। तो कहीं ना कहीं ये जो जोन है ना, ये जोन सेलर का जोन है, यहाँ पे सेलर है। ओके, it's means जब भी प्राइस ये लेवल के लिए आएगी ना, forty six thousand three hundred seventy का लेवल होता है, जब भी प्राइस ये लेवल के लिए आएगी ना, यहाँ पे सेलर ट्राई करेंगे मार्केट को नीचे लाने के लिए। ओके, नॉर्मल टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं, वहाँ पे और भी क्लियर हमें देखने को मिलेगा दोस्तों। दिस हम ये लेवल की बात कर रहे हैं, यहाँ पे जब भी मार्केट आएगा सेलर यहाँ पे नीचे लाने की कोशिश करेंगे। तो, तो अगर मार्केट ओपन होके ये लेवल के लिए आता है ना, तो यहाँ पे हम वेट करेंगे सेल साइड के लिए, ठीक है। यहाँ पे सेल साइड के लिए एक एंट्री का हम प्लान कर सकते हैं पुट साइड के लिए। अगर इस लेवल को ब्रेकआउट कर दे रहा है, इसके ऊपर प्राइस होल्ड कर रही है, सस्टेन कर रही है, तो फिर यहाँ पे हम प्लान कर सकते हैं कॉल साइड के लिए। अभी मार्केट अगर ये लेवल के लिए आता है, दिस ये जोन के लिए आता है, तो यहाँ पे देखिए हमारे पास आज के दिन दो ऑप्शन है। अगर इस लेवल को ब्रेक डाउन कर देता है तो आज हम पुट साइड का ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। पुट साइड के एक एंट्री हमें यहाँ पे मिल सकती है इस लेवल के ब्रेकडाउन पे। अदरवाइज अगेन मार्केट इसी लेवल को सपोर्ट लेते हुए ऊपर की तरफ जा सकता है। तो हमारे पास दो लेवल है आज के लिए ट्रेड करने के लिए। दिस ये लेवल को अगर ब्रेक डाउन करता है तो पुट को बाई करेंगे, अदरवाइज अगर यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है तो एक कॉल साइड की एंट्री हम ये जोन को ही ले सकते हैं। ओके, सेकंड ये लेवल पे मार्केट आता है तो क्या प्राइस एक्शन यहाँ पे मिलता है दोस्तों, उसके हिसाब से हम एंट्री का प्लान करेंगे। तो दो लेवल हमारे पास, लेवल की बात करें forty five thousand nine hundred sixty का लेवल है, ठीक है, यहाँ पे एक एंट्री में मिल सकती है। अदरवाइज forty six thousand three hundred seventy के near by forty six thousand three hundred seventy के नियर बाई एक ट्रेड का हम प्लान करेंगे। तो ये दो लेवल के अकॉर्डिंग आज हमें एंट्री मिल सकती है। दूसरा कोई लेवल अगर एक्टिव होता है तो भी आपको अपडेट किया जाएगा। ओके।